जगरनात पूरी मंदिर के रहस में सबसे ज़ादा अश्यर शकित कर देने वाला एक सबसे बड़ा रहस ब्रहम पदार्थ का रहस है इस प्रकिरिया में भगवान जगरनात वा अनमूर्तियों को जब बारह वर्ष बाद बदला जाता है तो पूरे शहर में अंधेरा कर दिया जाता है पूरे शहर की बिजली बंद कर दी जाती है मंदिर में अंधेरा कर दिया जाता है और मंदिर की सुरक्षा ताशारों तरफ स पुखता की जाती है इसके पश्चात एक गुप्त अनुष्ठा नौ कलेवर करवाया जाता है और चुनिंदा पुजारियों की आखो पर रेशम की पटिया बांध कर मंदिर में भेजा जाता है इन मुर्तियों में से एक प्रकार का ब्रह्म पदार्थ निकाला जाता है जिसको आज तक किसी ने भी नहीं देखा है उसको नई मुर्तियों में सवधानी पुर्वक स्थापित कर दिया जाता है कहा जाता है कि इस पदार्थ में इतनी उर्जा है कि इसको देखने वाला वेक्ति आंधा हो सकता है और मर भी सकता है वैसे किसी ने उसे आज तक देखा नहीं है सदियों से ये प्रकिरिया चली आ रही है दिव्य ब्रहम पदार्थ को अस्तांतरिन करने वाले पुजारियों के अनुभाव को माने तो उन्हें लगता है कि मानो कोई कि वे किसी जीवित चीज को हाथ में ले रहे हैं वो पदार्थ किसी खरगोस की तरह फुदकता रहता है कोई कहता है कि ये अश्ट धातू से बना कोई दिव्य परदार्थ है और हिंदू धर्म में इसे भगवान स्री कृष्ण का अद भी माना गया है आप लोगों को क्या अश्ट है